नमस्कार जैम आतादी मैं डाक्टर रेलो गुसाई अपने चैनल पंजाबी चटोरे में आप सभी का स्वागत करते हूं शाम की चाय का टाइम हो या कोई महमान आए तो हलका फुलका कुछ नाच्ता तो जरूर साथ में अच्छा लगता है तो आज हम पिल्कुल पंजाबी स् तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्रिस्पी मठी की रेस्पी मठी बनाने के लिए मैंने यहां पर दो कप मैदा दिया है और साथ ही साथ मैंने आधा कप क्लेरिफर्ट बर्डर यानि के देशी घी लिया है आप चाहें तो यहां तो डालडा घी की मौन डाले या फिर अगर आप वेजटेबल की डालते हैं तो उसमें थोड़ा सा स्मेल सी रह जाती हो जादा देर चलती नहीं है तो प्रेफरेबली यहां तो बनस्पती अभी घी से आप मौन डाले या फेर देशी घी से डाले तो इस ही झाल है मट्ती जो हो है बहुत अच्छी बनती है और वान थार्ट कॉप यहां पर हमने पानी लिया है तो आधाना लिया तो सबसे पहले और इसमें डालने के लिए कुछ हमने मसाले लिये चैथ हमने लिये वन फॉर्थ चमच और आधा चमच ही यहां पर हमने यह तेल लिये हैं यह से बहुत मठरी क्रिस्पी बनती है आधा चमच ही यहां पर हमने अजवाइन लिये है और आधा चमच जीरा दिया है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर देने के लिए यहां पर मैंने यह मेति ली है सु आपने घिया घाल्ड जालेंगे, यह इए है अगर घी को passiert अपने घormuşád मिलएंगे तो कर मैध मत्षी रची नहीं बनें नहीं जालेंगे अर इसको हम अच्छी तरह से मिलाएंगे एक हमारा ढौर मत्षी तरह से मिलें नहीं बनाइगे फिर उसमें मज़ा नहीं आता है इसको आप हम दोन्हों हाथोंसे इस तरह से मिलाएंगे गी को इसकी देखिए आप इस तरह से जो मुठी है यह इस तरह से बननी चाहिए और अगर यह नहीं बनती है मोयन के बिना जो है कोई भी मठी मठी जो है वो नहीं बनती है तो मोयन जो है उसमें बहुत इंपॉर्टन होती है उसको मिक्स करना बहुत इंपॉर्टन होता है कि बीच में कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए और अब हम इसको थोड़ा थोड़ा पा मुश्किल से हमने 100 ml वाटर जो है इसमें यूज किया है आपने पानी बहुत कम रखना ही अपने पास कम पानी है ताकि ज्यादा जले ही ना थोड़ी सी मेनत लगती है इसका जो डो बनाने में क्योंकि देखी कितना टाइट है तो आपने टाइट लगाना है इसका डो हमारा त देखी कितना टाइट है इस तरह से आपने टाइट लगाना है और अब हम इसको 10 मिनट के लिए कपड़े से ढखकर रख देंगे डो को रखे हुए 10 मिनट हो गए है अब हम इसको थोड़ा सा और मुलाइम कर लेंगे और इसमें से हम तीसरा हिस्सा जो है इसका काट लेंगे तीन हिस्से इसके कर लेते हैं एक हिस्सा हम यहां पर दे लेंगे और उसको हम रोलिंग बोर्ड के ऊपर रखेंगे और बाकी को हम दुबारा ढखकर रख देंगे रोलिंग बोर्ड के ऊपर हम इसको इस तरह से रोल करेंगे और इनको हम छोटे-छोटे अकार में यहाँ पर काट लेंगे उसमें से एक चीज ऐसे लेकर और इस सरह से हम सैंटर में रखते हुए इसके एक लोई बनाएंगे उच मैंने यहां पर बनालियें निए बॉल इपर मैंने काली मिर्ची लगाई ए ताकि जब हम इसको थोड़ा सा बेलेंगे तो ये मिर्ची जो है बाहर नहीं आएगी ये जो मठी है हमारी ये पंजाबियों की खास भाजी की मठी है शादी किसी भी शादी के अंदर कोई भी शादी हमारे यहां पूरी नहीं होती जब तक जो भाजी है वो ना आए और उसको बहुत जादा पसंद किया जाता है तो अब हम इस तरह से इसको यहां पर रोधिंग बोर्ड के उपर इस बॉल को हम हलका हलका बेलेंगे इसको हमने बहुत पतला नहीं करना है क्योंकि जादा पतला किया तो इसमें क्योंकि मौन जादा होती है और वो इसके फटने कड़ा इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि इसको हलका हमोटा रखेंगे पतली मठी जो है वो थोड़ी और तरिक्के से बनती है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी अभी तो यह हमारी स्पेशल भाजी की मठी है जो आपको डिबो में आती है और आप सारे उसको पसंद करते है यह दो से हमने यह मठी बेल ली है तो सबसे पहले हम घी को गरम करेंगे मठी को तलने के लिए मैंने यहां पर भारी तले वाली कड़ाई में ऑईल जो है गरम कर लिया है अब हमने मठी को जो तलना है वो बहुत ही धीमी आंच पर तलना है तो यह हम पहले चेक करेंगे और सब्सक्राइन इसका उपर अजया है अगर एकदम यह उपर आ जाता है तो इसका मतलब इस है कि हमारा तेल अभी गर्म है तो हम इसकी थोड़ी वेट करेंगे कि यह तोड़ा ठंडा हो जाए करका यह एकदम से उपर आ गया इतनी जल्दी यह उपर नहीं आना चाहिए तो थोड़ा सा यह ठंडा हो जाए तो उसके बाद जो है इसके अंदर हम अपनी मठी डालेंगे हम एक एक करके आंच हमने बिल्कुल धिमी कर दिये आप इस बात का ध्यान रखें कि आप आंच को बिल्क इसको हम बिल्कुल नहीं हिलाएंगे जब तक यह अपने आप उपर नहीं आ जाती तब तक हम इसको बिल्कुल भी नहीं चेड़ेंगे जब यह अपने आप तेल के उपर आएंगे तब हम इनको हल्का सा गुमाएंगे अगर हम इनको बार बार अभी चेड़ देंगे तो य अब देखिए यह दीरे अपने आप आ रहे हैं अब देखिए सारी मठी हम दीरे दीरे ओपर आ गई हैं अब हम हलका सा ओई से मनलब मठी को नहीं हिलाएंगे ऑई से थोड़ा सा हम ऐसे चेंज करेंगे तांकि जो कोई नीचे रह गई है उसको भी स्पेस मिल जाए ओपर आने तो आपने इस चीज का धिया रखने कि आपने यहां पर मठी को नहीं हिलाना है अब हम इनकी हलके हलके हाथ से इनकी साइट को चेंज करेंगे जब तक घुलाबी नहीं हो जाती तब तक हम इनको प्राई करेंगे लेकिन बिल्कुद दीमी आज फर दिए अब हमने साइट च अब आप देखिए हलकी हलकी गुलाबी हो अभी हम इनको थोड़ा सा ओर गुलाबी करेंगे हमने इनको ब्राउन नहीं करना अगर मठी बहुत जादा ब्राउन हो जाएगी तो इसका टेस्ट जो है वो करवा हो जाता है और अब बिल्कुल 2-3 मिनट हम इनको और पकाएंगे पेशन्स जाहिए मठी को बनाने के लिए एक बरिया आप बना कर रख लेंगे तो आप कहीं दिन खा सकते हैं क्योंकि इसके अंदर मोयन भी हमने देशी घीकी जाली है तलने के लिए आप कोई भी ओय ले सकते हैं जैसा आपकी मर्जी हमारी देखिए गुलाबी हो गई है ब देखिए खसता करारी भाजी वाली मसालेदार मठी और लेकिन अभी यह बहुत गरम है जब तक यह ठंडी नह हो जाए तब तक आप इसको स्टोर नहीं करेंगे तो पहले इसको बिल्कु रूम टेंपरेचर पर जब यह ठंडी हो जाएगी उसके बाद आप किसी भी इसको जालका रख सकते हैं और काफी दिन तक जो है आप इसको एंज्या कर सकते हैं अभी मैं आपको जो ठंडी है मठी एक मैं तोड कर दिखाती हूं यह देखिए एक इतनी खसता है अंदर से और इसमें जो साबू धनिया है इसको इतना क्रिस्पी टेस्ट आता है इसके अंदर आप इसको इसी तरह से बनाएगा दोब बनाने में थोड़ा सा ध्यान रखेगा मोयन डालने का थोड़ा सा ध्यान रखेगा और बहुत ही लाजवाब और उसको बनाकर आप कितने दिन तक रख सकते हैं और दिवाली भी आने वाली है तो महमादों को खिलाने के भी काम आए